Frainds, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल basic science पर। अभी हमारी सेल्स की ही क्लासेस कंटिन्यू चल रही हैं, तो यदि आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिसमें आपको आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जैसा कि सेल्स में हमने, आपने देखा सेल्स का हमने डेफिनेशन कंप्लीट कर लिया, फिर हमने सेल्स में सेल्स के सारे पार्ट्स देख लिए। अब हमने सेल्स के जो ऑर्गन्स हैं वो स्टार्ट किए थे। तो सेल्स के ऑर्गन्स में हमने स्टार्ट किया था क्या, साइटोप्लाज्म। ये साइटोप्लाज्म में कौन-कौन से ऑर्गन्स आते हैं, तो साइटोप्लाज्म में स्टूडेंट हमने देखा था कि कुछ लिविंग ऑर्गन्स आते हैं, कुछ नॉन लिविंग ऑर्गन्स आते हैं, ठीक है। तो नॉन लिविंग ऑर्गन्स के बारे में तो मैंने आपको बता दिया था कि नॉन लिविंग ऑर्गन्स क्या कहलाते हैं। अब हमको देखना है कि लिविंग ऑर्गन्स क्या कहलाते हैं। तो लिविंग ऑर्गन्स के बारे में भी आपको बता दिया था। लिविंग ऑर्गन्स में जो फर्स्ट ऑर्गन्स था एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, वो मैंने आपको बता दिया है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की वीडियो आप पहले वाले पार्ट में देख सकते हैं। मैंने बताया है कि टू टाइप्स के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं, एक होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं साइटोप्लाज्म में ही प्रेजेंट सेकेंड ऑर्गन, जिसको हम बोलते हैं Mitochondria, ठीक है। तो Mitochondria की अगर हम बात करें कि ये Mitochondria कहाँ पाया जाता है, ठीक है, तो ये जो Mitochondria होता है स्टूडेंट्स, ये हमारी यूकैरियोटिक सेल्स है ना, हमारी जंतु जो कोशिकाएं होती हैं, इन जंतु कोशिकाओं में कहाँ पाया जाता है, साइटोप्लाज्म के अंदर पाया जाता है, ठीक है। आपको मालूम ही है कि हमारा जो ह्यूमन बॉडी है वो किससे बना हुआ है, सेल से बना हुआ है। सेल से बना हुआ मतलब हमारी बॉडी का जो बेस है वो क्या कहलाता है, सेल कहलाता है, ठीक है। तो जो Mitochondria है वो कहाँ पे पाया जाता है, हमारे सेल्स के साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। तो आज हम बात करेंगे किसकी, Mitochondria की, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट में हम देखते हैं कि Mitochondria जो शब्द है वो दो शब्दों से बना हुआ है, ठीक है। Mitochondria शब्द दो शब्दों से बना हुआ होता है। फर्स्ट देखो, Mitochondria को अगर हम अलग करके देखें तो फर्स्ट में आता है माइटोस, सेकेंड होता है कॉन्ड्रियोन। फर्स्ट क्या होता है, आप वीडियो में देख पा रहे होगे, फर्स्ट क्या है माइटोस, सेकेंड क्या है कॉन्ड्रियोन। तो हम अगर माइटोस की बात करें तो माइटोस कहलाता है थ्रेड, माइटोस का मतलब कहलाता है थ्रेड, थ्रेड का मतलब होता है धागा, ठीक है। तो माइटोस का जो मीनिंग है वो क्या कहलाता है, धागा कहलाता है। और कॉन्ड्रियोन का मतलब क्या कहलाता है, कण कहलाता है, कण या ग्रैन्यूल्स, इंग्लिश में हम उसे ग्रैन्यूल्स भी बोलते हैं, ठीक है।
तो Mitochondria शब्द किससे मिलकर बना हुआ है? Mitochondria शब्द ग्रीक का एक शब्द है जो दो शब्दों से मिला हुआ है। फर्स्ट है माइटोस, सेकेंड है कॉन्ड्रियोन। तो अगर हम माइट्रो में, आप वीडियो में देख पा रहे हो, माइट्रो की बात करें तो माइट्रो क्या कहलाता है? धागा या थ्रेड कहलाता है। कॉन्ड्रियोन की अगर हम बात करें तो कॉन्ड्रियोन क्या कहलाता है? कण या ग्रेन्यूल्स कहलाते हैं, ठीक है। तो दो शब्दों से बना हुआ है, धागा और कण। अब इन दोनों शब्दों को अगर हम एक साथ करें तो इसे बोलते हैं सूत्र कणिका। सूत्र मतलब भी धागा ही होता है, तो सूत्र कणिका। तो माइट एक और चीज़ नहीं निकल के आती है कि Mitochondria का एक और नाम है जिसे हम सूत्र कणिका कहते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपको याद रखना है। आप Mitochondria का डायग्राम देख पा रहे होगे, ठीक है। तो Mitochondria का सबसे फर्स्ट पॉइंट ये शब्द ग्रीक भाषा का है। Mitochondria दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, माइटोस सेकेंड कॉन्ड्रिया। माइटोस की अगर बात करें तो इसे थ्रेड कहा जाता है, कॉन्ड्रियोन की बात करें इसे कण कहा जाता है। थ्रेड और कण से मिलकर के एक नए शब्द की उत्पत्ति हुई जिसे हम सूत्र कणिका कहते हैं। तो एक नया पॉइंट निकल के आता है कि Mitochondria को क्या सूत्र कणिका भी कहते हैं, ठीक है। ये हमने कुछ Mitochondria में पॉइंट्स देखे, ठीक है। अब हम बात करते हैं डिस्कवरी ऑफ Mitochondria. आखिर Mitochondria की खोज किसने की, ये चीज़ हमको मालूम होनी चाहिए, है ना। तो सबसे फर्स्ट में Mitochondria की जो खोज की, कि आप देख पा रहे होगे वीडियो में, Mitochondria की जो सबसे फर्स्ट डिस्कवरी थी या जब सबसे फर्स्ट किसने देखा, तो एक कॉलिकर करके साइंटिस्ट थे। कॉलिकर साइंटिस्ट ने जो कीट होते हैं, कीट के बारे में आप जानते होंगे, जो कीट होते हैं तो कीट की स्ट्रेट मसल्स, स्ट्रेट मसल्स का मतलब सीधी मसल्स, सीधी मसल्स का मतलब रेखित मसल्स, ठीक है। तो कॉलिकर, कॉलिकर जो साइंटिस्ट थे उन्होंने कीट की स्ट्रेट मसल्स में सबसे फर्स्ट Mitochondria को देखा, ठीक है। अब हम सेकेंड साइंटिस्ट की बात करें तो सेकेंड साइंटिस्ट थे सी बैंडा। ये साइंटिस्ट के नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो ये जो सी बैंडा करके थे ये Mitochondria शब्द दिए, ठीक है। तो Mitochondria शब्द किसने दिया? सी बैंडा में। अच्छा चलो दोनों में डिफरेंस क्या है ये देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Mitochondria को देखा किसने, तो देखा किसने? कॉलिकर ने। और किसमें देखा? कीट में देखा। और कीट में किसमें देखा? कीट की स्ट्रेट मसल्स में देखा, ठीक है। अब सेकेंड पॉइंट हम देखते हैं कि आखिर ये Mitochondria नाम किसने दिया, तो सी बैंडा ने दिया, ठीक है। सबसे पहले देखा किसी और ने, और जब उन्होंने देखा मतलब कॉलिकर ने जब देखा कीट के स्ट्रेट मसल्स पर, तब उन्होंने उसको नाम नहीं दिया, तब Mitochondria का नाम नहीं मालूम था, ठीक है। फिर एक वैज्ञानिक आते, एक साइंटिस्ट आते हैं जिनका नाम है सी बेंडा, उन्होंने क्या किया, Mitochondria शब्द दिया, ठीक है। तो यहाँ तक Mitochondria शब्द की उत्पत्ति हो जाती है, ठीक है। अब Mitochondria होता कैसे है, तो Mitochondria एक रिकेट्सिया बैक्टीरिया होता है, एक बैक्टीरिया है जिसका नाम रिकेट्सिया है। उस रिकेट्सिया बैक्टीरिया के जैसे देखने में Mitochondria दिखता है, ठीक है। तो ये हमने Mitochondria में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे, ठीक है।
नॉर्मल सेल्स, अब हम बात करते हैं कि आखिर आप पूछो कि mitochondria एक सेल्स में कितने mitochondria पाए जाते हैं, ठीक है। तो बच्चों एक सेल्स की mitochondria में, जैसे मैंने बताया हमारी पूरी ह्यूमन बॉडी सेल से बनी हुई है, ठीक है। तो एक mitochondria में, एक सेल्स में, एक सेल्स अगर हम अपनी बॉडी का एक सेल्स लें तो उसमें वन थाउजेंड से सिक्सटीन हंड्रेड mitochondria पाए जाते हैं ना। तो कितने mitochondria जाते पाए जाते हैं? वन वन थाउजेंड से सिक्सटीन हंड्रेड mitochondria पाए जाते हैं, नॉर्मली बात करें ना। एक और पॉइंट याद रखना, जो हमारे प्लांट सेल होते हैं, पादप के जो सेल्स होते हैं ना, उससे कहीं ज़्यादा mitochondria हमारी बॉडी में पाए जाते हैं, मतलब ह्यूमन की सेल्स में पाए जाते हैं, ठीक है। अब हम बात करें स्टूडेंट स्ट्रक्चर ऑफ mitochondria की, कि आखिर mitochondria देखने में कैसा लगता है। तो जो mitochondria देखने में होता है, फर्स्ट बेलनाकार, बेलना का आकार का मतलब होता है सिलेंड्रिकल शेप का होता है। कैसा होता है? बेलन के शेप का होता है, देखना आप डायग्राम पे देख पा रहे हो, ठीक है। और छड़ रॉड शेप में होता है, जो उसका स्ट्रक्चर होता है वो रॉड शेप में होता है, ठीक है। और कैसा होता है? फाइब्रस होता है, फाइब्रस का मतलब तंतुमय होता है, ठीक है। तो ये हमने इसके स्ट्रक्चर देख ली। स्ट्रक्चर में हमने देखा कैसा होता है, सिलेंड्रिकल शेप में होता है, रॉड शेप में होता है और फाइब्रस शेप में होता है, ठीक है। अब हम इसके डायमीटर की बात करें या इसके शेप की बात करें तो बच्चों इसका जो डायामीटर मतलब इसका जो व्यास होता है वो 0.2 से माइक्रोन होता है, 0.2 से 1.0 माइक्रोन होता है। और लेंथ की अगर हम बात करें, मतलब अभी ये इसका व्यास है, मतलब इसका जो गोला है, व्यास है, डायामीटर जो है वो 0.2 माइक्रोन से 1.0 माइक्रोन तक होता है। और यदि हम इसके लेंथ की बात करें, लंबाई की बात करें, तो इसकी लंबाई 1.0 से 4.1 माइक्रोन होती है, ठीक है। तो ये हमने क्या देख लिया, mitochondria का स्ट्रक्चर देख लिया। तो सबसे पहले हमने mitochondria देखा, कहाँ पाया जाता है mitochondria, हमारे साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। फिर का किस शब्द से बना है, तो ग्रीक शब्द से। फिर क्या इसमें दो मतलब ये जो mitochondria है वो दो शब्दों से मिला हुआ है, फर्स्ट माइटो, सेकेंड कॉन्ड्रिया, ठीक है। फिर डिस्कवरी ऑफ mitochondria में हमने तीन साइंटिस्ट के नाम देखे। फिर हमने mitochondria का स्ट्रक्चर देखा, तो रॉड शेप में, सिलेंड्रिकल शेप में हमने देखा। फिर हमने देखा इसका शेप कि वो किस शेप में होता है, तो हमने इसका डायामीटर देखा, व्यास में इसका शेप देखा तो 0.2 से 1.0 माइक्रोन होता है। और लेंथ की बात करें तो 1.0 से 4.1 माइक्रोन होता है, ठीक है। आगे वाली क्लास में स्टूडेंट हम mitochondria ही कंटिन्यू करेंगे। तो आज की क्लास यहीं तक, थैंक यू।